नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, HSSC CET Exam की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बड़ी खबर है। जी हाँ साथियों, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह जी खदरी और सीएम साहब के बीच मीटिंग हुई है और मीटिंग में बड़ा फैसला ले लिया गया है। क्या बड़ा फैसला लिया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो पूरी इम्पोर्टेंट वीडियो ये ज़रूर देखें। कैसे पेपर आएगा, कैसे प्रक्रिया रहेगी और नकल होने के कितने चांस हैं या नकल रोकने के लिए आयोग है वो क्या-क्या कदम उठा रहा है, चलिए देख लेते हैं इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। ये देखिए साथियों, हरियाणा में सरकारी भर्तियों के लिए होने वाली परीक्षाओं में नकल रोकने के लिए सरकार ने फुल प्रूफ प्लान तैयार कर लिया है। अब किसी भी परीक्षा के लिए प्रश्न पत्रों के तीन से चार सेट तैयार किए जाएंगे। यह सभी सेट अलग-अलग प्रिंटिंग प्रेस में छपेंगे। प्रश्न पत्रों के इन चारों सेटों में से कौन सा सेट परीक्षा पंद्रह परीक्षा के दौरान खोला जाएगा, इसका फैसला हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की टीम परीक्षा शुरू होने से मात्र पंद्रह मिनट पहले करेगी। यानी कि किसी को भी पता नहीं होगा कि कौन सा सेट खुलने वाला है। जो HSSC की टीम होगी वो पंद्रह मिनट पहले ये बताएगी कि ये सेट आपको एग्ज़ाम में देना है, ताकि नकल अथवा पेपर लीक की गुंजाइश न रहे। इसके साथ ही किसी व्यक्ति के स्थान पर दूसरे व्यक्ति द्वारा परीक्षा देने का मामला रोकने के लिए सरकार बेहद गंभीर है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल के साथ चर्चा के बाद, यानी कि उनकी मीटिंग के बाद, कर्मचारी चयन आयोग ने नकल माफियाओं पर अंकुश लगाने के लिए विस्तृत कार्य योजना तैयार की है। राज्य में पेपर लीकेज की एक के बाद एक हुई घटनाओं और नकल माफियाओं की बढ़ती सक्रियता ने परीक्षाओं की शुचिता पर सवाल खड़े कर दिए हैं। राज्य सरकार ने विधानसभा में नकल विरोधी कानून बनाकर नकल करने वालों और कराने वालों को सजा में के कड़े प्रावधान किए हैं, लेकिन सरकार का मानना है कि जब तक इन प्रावधानों को धरातल पर लागू नहीं किया जाएगा तब तक समस्या का समाधान नहीं होगा। इस कड़ी में हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने किसी भी परीक्षा के चार चार सेट तैयार कराने की योजना बनाई है। आयोग की बेहद विश्वसनीय टीम को ही यह पता होगा कि पेपर कहां से प्रिंट कराए जा रहे हैं। आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह जी खदरी के अनुसार एक साथ चारों सेट लीक नहीं हो सकते। उदाहरण के लिए यदि किसी एक, दो या तीन सेंटर पर पेपर लीक हो गया तो तुरंत प्रश्न पत्रों का दूसरा या तीसरा सेट खुलवा दिया जाएगा, ताकि दोबारा परीक्षा में होने वाले खर्च व बच्चों के मानसिक तनाव को ख़त्म किया जा सके। इससे नकल पर काफ़ी हद तक अंकुश लग सकेगा। चेयरमैन के अनुसार गोपनीयता के चलते आयोग की ओर से पूरा सिस्टम बताया नहीं जा सकता।
तो साथियों, आपके एग्ज़ाम की तैयारी शुरू हो गई है। एग्ज़ाम तय समय पर होने वाला है। अगस्त में एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। अगस्त मध्य के अंदर एग्ज़ाम आपका हो जाएगा। एग्ज़ाम डेट जल्दी ही आपको इस जुलाई महीने में ही देखने को मिल सकती है। नौकरी ज्वाइन करने के बाद अचानक से होगी बायोमेट्रिक। Haryana कर्मचारी चयन आयोग ने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के अलावा जब किसी अभ्यर्थी की नौकरी में ज्वाइनिंग हो जाएगी और सरकार में सेवाएं देते हुए दो तीन महीने हो चुके होंगे, तब अचानक आधार कार्ड, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और आंखों की पुतले की जांच और बायोमेट्रिक हाजिरी में उंगलियों व आंखों की वेरिफिकेशन के जरिए यह पता लगाया जा सकेगा कि सही व्यक्ति ड्यूटी कर रहा है अथवा परीक्षा किसी ने दी, काम कोई दूसरा कर रहा है। भोपाल सिंह जी खदरे के अनुसार आयोग की टीम चयनित अभ्यर्थी के विभाग में जाएगी और उसके द्वारा परीक्षा में दिए गए डाटा का मौके पर ही मिलान करेगी। ऐसे में तमाम फ्रॉड किस्म के लोगों को चुन चुन कर बाहर करने में मदद मिल सकेगी। तो साथियों, बड़ी खबर है, अभी अभी ये न्यूज़ आई है, इसलिए आप अपनी तैयारी ज़ोरों शोरों से जारी रखें। ऐसे ही और अपडेट के लिए वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।